हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Gurukul academy by A N A channel. तो हम लोग आज 25 क्वेश्चन है परसेंटेज के, आपका परसेंटेज टॉपिक ही चल रहा था और वीडियो थोड़ा लेट हुई है, लेकिन अब से आपका कोशिश करेंगे कंटिन्यू रखें। तो आपके 25 क्वेश्चंस के आज हम लोग प्रैक्टिस करेंगे। कुछ बेसिक सिंपल से क्वेश्चन है, कुछ हार्ड क्वेश्चन है, तो इंक्लूडेड मिला के आपको टोटल 25 क्वेश्चन सॉल्व करवाने हैं। और इसकी पीडीएफ आपको इसके नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप है, आप उसे ज्वाइन कर लेना, तो इसकी पीडीएफ मैं वहीं पे अपलोड कर दूंगा। ठीक है, तो फिर आज की हम लोग अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग परसेंट के 25 क्वेश्चन आपके करेंगे। ठीक है, तो चलिए फिर शुरू करते हैं। इसको हम लोग करते हैं क्लीन, आते हैं अपने क्वेश्चंस पर परसेंटेज के। ये पहला क्वेश्चन है। तो प्रश्न क्या कह रहा है, चीनी के दामों में 20% की वृद्धि हो जाती है, यदि चीनी पर खर्च पूर्ववत रखना है तो कटौती के बाद खपत में कमी एवं आरंभिक खपत का अनुपात ज्ञात करें। ये प्रश्न पूछा। देखो बहुत सिंपल है, आपको जब अगर इससे पहले आपने अगर परसेंटेज की जो हमने प्रीवियस वीडियो अपलोड की है, अगर आपने उनको नहीं देखा है तो पहले आप उसे देखिए जाके, फिर यहाँ पे इस वीडियो को आप कंटिन्यू करना। प्रश्न क्या था, चीनी के दामों में 20% की वृद्धि, तो 20% की हम पहले बनाएंगे भिन्न, तो 20 बट्टे सौ, दो एक दो, दो पंचे दस, कितनी बनी एक बट्टे पाँच, तो कितनी वृद्धि है, तो पाँच में एक जोड़ दोगे आप, पाँच से छः, ये हो गए प्राइस में। ठीक है, ये क्या होगी प्राइस में। अब आते हैं खपत पे। ठीक है, तो मैंने आपको क्लास में पढ़ाया है, इससे प्रीवियस वीडियो में आपको पढ़ाया है कि जो मूल्य है वो खपत का क्रॉस होता है, तो ये छः लिख दिया या पाँच लिख दिया। पहले आप छः की खपत कर रहे थे, अब कितने की, पाँच की, कितने की कमी, आप कहोगे एक की कमी, कितने की, एक की, आरंभिक खपत से। ठीक है, और आरंभिक खपत से एक की कमी, लेकिन कहाँ से, आरंभिक खपत से। ठीक है, कहाँ से, आरंभिक खपत से। तो ये बताओ खपत की कमी कितनी है, एक की, और आरंभिक खपत कितनी थी मेरी, आप कहोगे छः, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, एक अनुपात छः। आंसर कितना आ जाएगा इसका, एक अनुपात छः। यही इस प्रश्न का क्या हो जाएगा आंसर। तो इसको हम लोग करते हैं क्लीन, आते हैं इसके दूसरे प्रश्न पे। ठीक है, देखो ये प्रश्न क्या कह रहा है कि एक सेब की कीमत में 10% की कमी के कारण, तो रुपए में कितनी, 10%, 10% की भिन्न बनेगी एक बट्टे दस। ठीक है, तो 10 से 9, की कमी के कारण एक व्यक्ति चौवन रुपए में दस सेब अधिक खरीद सकता। तो ये तो हो गया मूल्य की बात। मैंने कहा मूल्य अगर ये हो गया तो खपत क्या होगी, इनकी क्रॉस होगी, तो नौ यहाँ आ जाएगा और दस यहाँ आ जाएगा। यहाँ कितने अधिक खरीदा, एक, और प्रश्न में कितने अधिक है, दस। मैं कह रहा हूँ पहले नौ सेब आ रहे थे, अब कितने, दस, और प्रश्न में यानी यहाँ से एक अधिक और प्रश्न में कितने, दस। तो कमी के बाद यानी ये तो पहले की हो गई बात, ये होगी बाद की बात। तो कमी के बाद यानी कमी के बाद कितने, नौ, नौ पे कितने सेब, दस। तो एक बराबर अगर दस वैल्यू एक की होगी तो दस का, तो यानी अब वो कितने सेब खरीद के ला रहा होगा, आप कहोगे सौ। कितने, सौ। अब यहाँ समझना, मैं कहता हूँ सौ जो सेब हैं आपके कितने, चौवन रुपए, कितने, चौवन रुपए, ठीक है। सौ सेब चौवन रुपए के। देखो रुपए उतने ही लेके जा रहे हैं, जितने पहले उतने ही अब, लेकिन जब रुपए कम हो गए तो दस सेब अधिक आ गए, ठीक। तो मैं कहूँ एक सेब कितने का, तो आप कहोगे चौवन बट्टे। पूछा क्या है, प्रति दर्जन, क्या पूछे, प्रति दर्जन सेब, तो कितने सेब का मान चाहिए, बारह का। तो मैं कहूँगा चौवन बट्टे सौ इंटू बारह, यही होगा, ठीक। तो बस अब क्या करना है, इसको आप चाहो तो काट लो, चाहे सीधा सीधा आप क्या करो मल्टीपल करके आंसर निकाल लो। इसका अगर मल्टीपल करोगे आप बारह चौक अड़तालीस की आठ, हासिल लगी चार, बारह पंचे साठ और चार चौंसठ, यानी छः सौ अड़तालीस बट्टे सौ, पॉइंट सौ से दो आ गई तो सिक्स पॉइंट फोर एट, यानी अब जो एक दर्जन सेब की कीमत कितनी बनेगी, छः दशमलव चार आठ रुपए, ठीक है। तो इसको भी हम क्या करते हैं, रब करते हैं। आप अगर ये पुरानी वीडियो देखोगे तो आपको ये क्वेश्चन मिल जाएंगे, ठीक। तो उसको भी हम क्या करते हैं, रब करते हैं। आते हैं हम लोग इसके नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये देखो, ये भी सेम उसी तरीके का क्वेश्चन है, लेकिन ये उससे आसान है। मैं क्या कह रहा हूँ, देखो एक व्यक्ति एक दशमलव दो पाँच रुपए में तीन सेब की जगह अब एक रुपए में कितने सेब खरीद रहे हैं, तीन। यानी पहले वह तीन सेब खरीदने के लिए एक दशमलव दो पाँच रुपये यूज करता था, अब कितने यूज कर रहा है, एक। तो सेब के मूल्यों में कितने प्रतिशत की कमी है भाई, यहाँ से यहाँ ये कितना कम हुआ, आपको हो गया दशमलव दो पाँच। मैं कहूँ कहाँ से कम हुआ, आपको हो गया एक दशमलव दो पाँच से। और प्रतिशत के लिए सौ, तो पच्चीस एकन पच्चीस, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, पाँच दूनी दस, कितना आंसर, बीस प्रतिशत। कितना, बीस प्रतिशत इस प्रश्न का क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा, ठीक। तो इसको भी हम क्या करते हैं, रब करते हैं। ये था तीसरा क्वेश्चन, ठीक है। तो इसको भी हम क्या करते हैं, रब करते हैं। आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
ये भी प्रश्न इजी है, ज़्यादा हार्ड नहीं है। देखो इसको करना क्या है, ठीक है। अब पहले तो देखो इस तरीके के प्रश्नों के लिए आपको भाई पहले उसकी त्रिज्या, ऊंचाई, तो उसके लिए आपको पहले बेलन का आयतन पता होना चाहिए, और बेलन का आयतन का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच, ठीक। लेकिन जब यहाँ हम कंपैरिजन करेंगे तो जो न्यूमेरिकल्स वैल्यू होती है उनकी कोई वैल्यू नहीं होती, हमें सिर्फ मतलब किससे, आर स्क्वायर एच से, कितने से, आर स्क्वायर एच से। तो त्रिज्या कितनी है, बीस परसेंट बढ़ाएगी, तो बीस परसेंट की बिना आप जानते हो एक बट्टे पाँच, तो पाँच से छः और पाँच से छः। अब यहाँ दो बार क्यों, क्योंकि यहाँ आर कितनी बार रिपीटेड है, दो बार, और ऊंचाई को कितना घटाया जाता है, एक बार, तो मैं कहूँगा दस से नौ, मैं कहूँगा पचम पच्चीस इंटू दस, ये हो गया छः छक्के छत्तीस और नौ छक्के चौवन, ठीक, छः छक्के छत्तीस नौ छक्के चौवन, छः छक्के छत्तीस नौ छक्के चौवन की चार, हासिल लगी पाँच, नौ तीन सत्ताईस, पाँच बत्तीस। इससे ये कितनी वृद्धि हो गई, तो आप घटा लो। मैं कहूँगा पहले अगर उसका आयतन कितना होगा 250, तो अब उसका आयतन कितना हो गया 324। मैं कहूँगा इससे इसका अंतर कितना है, तो आप कहोगे चार, यहाँ कहोगे सात, चौहत्तर। लेकिन कहाँ से, 250 से। ये क्या हुई, वृद्धि हुई। पहले आयतन 250, अब 324, तो कितने की वृद्धि, चौहत्तर की। कहाँ से, 250 से। तो प्रतिशत के लिए 100, तो पच्चीस एकन पच्चीस, पच्चीस चौको सौ, चार चौको सोलह, चार छिंग, चार सत्ते अट्ठाईस और एक उनतीस, और जीरो एक अंक बाद दशमलव, यानी उनतीस दशमलव छः प्रतिशत इंक्रीज। कम होती तो डिक्रीज, ठीक। उनतीस दशमलव छः प्रतिशत क्या हो गया इसका इंक्रीजमेंट हो गया, उन्नीस दशमलव उनतीस दशमलव छः प्रतिशत क्या हो गया इसका इंक्रीजमेंट हो गया। तो इसको भी हम क्या करते हैं, रब करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर हो चुका है, आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव पे। ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं है, बहुत बेसिक से क्वेश्चन है ये। अगर आपने प्रीवियस वीडियो देखी होंगी तो आप इनमें से ज़्यादातर 80% आप क्वेश्चन लगा लेंगे। अब यहाँ देखो, मैं कहता हूँ दो संख्याओं का योग, मैं कहता हूँ 520 है, वो दो संख्या है। मैं कहता हूँ एक संख्या x है, मैं कहता हूँ एक संख्या y है, इनको रेशियो में डिवाइड कर लिया, यानी 520 नंबर को मैंने x अनुपात रेशियो में डिवाइड कर लिया। अब देखो यहाँ मैं छोटी बड़ी संख्या में कितने की कमी, चार प्रतिशत की, और छोटी संख्या में कितने की कमी, बारह प्रतिशत की कमी कर दी जाती है। तो दोनों संख्या क्या हो जाती, बराबर। मैं कहता हूँ बड़ी संख्या x है, x में चार प्रतिशत की कमी, तो सौ में से अगर चार प्रतिशत की कमी करोगे ये कितना हो जाएगा, छियानवे। मैं कहता हूँ छोटी संख्या मैंने बाई मानी थी, मैं कहता हूँ बाई संख्या में कितनी वृद्धि, एक सौ बारह बट्टे सौ। तो ये दोनों संख्या क्या हो जाती बराबर। तो देखो ये दोनों क्या हो जाएंगी बराबर, तो आप कहोगे सौ से सौ खत्म, सौ से सौ खत्म, किससे काटें, आठ एक आठ, आठ दूनी सोलह, आठ एक आठ, आठ चौको बत्तीस, दो छिक्के बारह, दो सत्ते चौदह। तो x अनुपात y, x अनुपात y, तो देखो ये चीज हुआ क्या, यहाँ x इंटू छः और यहाँ एक y इंटू सेवन, ये बचा। इस y को इधर लेके आए तो x अपॉन वाई और यहाँ seven upon six, seven upon six. तो इस सेवन अपॉन सिक्स को क्या करना है, सात और छः टोटल, सात और छः तेरह, और दोनों संख्याओं को किस, यानी एक मान लिया सात, एक मान लिया छः, तो इनको सात और छः तेरह, और टोटल वैल्यू कितनी है आप कहोगे पाँच सौ बीस, तो पाँच सौ बीस वैल्यू किसकी होगी, तेरह की। मैं कहूँगा छोटी संख्या तो छोटी संख्या मान किसका निकालना है, ठीक छः का, तेरह चौको बावन, छः चौको कितना, दो सौ चालीस ही प्रश्न का क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। दो सौ चालीस इस प्रश्न का क्या आ जाएगा, छः चौक चौबीस, दो सौ चालीस पे क्या आ जाएगा, इस प्रश्न का उत्तर आ जाएगा। ठीक है, तो इसको हम क्या करते हैं, क्लीन करते हैं, आते हैं हम लोग इसके नेक्स्ट क्वेश्चन पर। बड़ी संख्या पूछते तो आप सेवन का मान निकाल लेते। क्वेश्चन नंबर सिक्स होगा, हाँ क्वेश्चन नंबर सिक्स ही। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है, ये गांव की जनसंख्या अट्ठानवे सौ थी। यदि पुरुषों की संख्या में आठ प्रतिशत और महिलाओं की संख्या में पाँच प्रतिशत की वृद्धि हो जाती तो गांव की जनसंख्या दस हजार चार सौ अट्ठावन हो जाती है। वृद्धि से पूर्व गांव में पुरुषों की संख्या क्या थी? तो देखिए क्या था क्वेश्चन, बहुत ही इजी सा क्वेश्चन था। ठीक, तो देखो ये से लगाना एलिगेशन से, तो उससे लगाना इस क्वेश्चन को ज़्यादा आसान रहता है। तो मैं कहता हूँ क्या, मेल जो पुरुष थे, मेल वो एट परसेंट हो गए, फीमेल फाइव परसेंट हो गई एलिगेशन। लेकिन टोटल जो होगा वो कहाँ आएगा, बीच में। अब लेकिन टोटल का हमें परसेंटेज नहीं पता, तो हमें टोटल की परसेंटेज निकालनी है। तो परसेंटेज कैसे निकलेगी, मैं कहता हूँ अगर अट्ठानवे सौ थी, बाद में कितनी होगी, दस हज़ार चार सौ अट्ठावन हो गई। कितने की वृद्धि, आप कहोगे सिक्स फाइव एट, छः सौ अट्ठावन की वृद्धि। मैं कहूँगा कहाँ से, आप कहोगे अट्ठानवे सौ से। तो वो प्रतिशत के लिए आप कहोगे सौ। मैं दो जीरो से दो जीरो काट दिया, दो जीरो से क्या किया मैंने, दो जीरो डिवाइड कर दिया। ठीक, तो ये इससे प्रॉपर तो कटेगा नहीं, तो मैं इसके क्या करता हूँ, थोड़ा काट के इसको और छोटा कर लेते हैं। तो मैं इसे दो से काट लूँ तो दो चौको आठ, दो निम अठारह, दो तीय छः, दो दूनी चार और दो निम अठारह। ये किसी और से कटेगा, ससत्ते उनचास, सात चौको अट्ठाईस और ससत्ते उनचास। अब इससे ज़्यादा ये डिवाइड नहीं होगा तो ये कितना आ जाएगा बीच में सैंतालीस बट्टे सात प्रतिशत। लेकिन करना क्या है, हमें इस जो सात है नीचे इसको मैं ऊपर इन दोनों में मल्टीप्लाई कर देता हूँ, तो ये सात अट्ठे छप्पन हो जाएगा, ये सात पंचे पैंतीस हो जाएगा और बीच में बचेगा कितना सैंतालीस, यही बचा। अब इनको हमें क्या करना है, घटाना है, तो यहाँ से अगर मैं इसे घटाऊं बड़े में से छोटा, तो छप्पन में से सैंतालीस गई, आप कितने बचोगे नौ, ठीक है, कितने कहोगे नौ, और सैंतालीस में से पैंतीस गई आप कहोगे बारह। मैं इसको काट लूँ, तीन तरह नौ, तीन चौको बारह, यानी ये जो शुरुआत में मेल और फीमेल का जो रेशियो था वो कितना था, चार अनुपात तीन, कितना था चार अनुपात तीन। तो टोटल जनसंख्या कितनी थी शुरुआत में, आप कहोगे नौ हजार आठ सौ, इसको मैंने चार अनुपात तीन में, तो चार और तीन सात। इसकी पूछी गई पुरुषों की, तो मेल के नीचे कितना मान आया, चार का मान चाहिए। मैं कहूँ सात एकन सात, वहां से लगी दो, सात चौको अट्ठाईस और चौदह चौको, तो शुरुआत में मेल की संख्या कितनी थी, छप्पन सौ थी, कितनी थी छप्पन सौ। यही इस प्रश्न का क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। क्या आ जाएगा, एलिगेशन से लगाने में कैलकुलेशन भी कम होगी और जल्दी भी लग जाएगा। तो इसको भी हम करते हैं क्या, रब करते हैं, आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन पे। देखो एक व्यक्ति ने अपनी आय का बीस परसेंट अपने बेटे को दे दिया, शेष का तीस परसेंट छोटे बेटे को और शेष का दस प्रतिशत और उसने एक ट्रस्ट को दान कर दी। यदि वह दस हजार रुपये छोड़ जाता है तो उसकी आय क्या थी, ठीक, यदि वह दस हजार, सॉरी, हाँ, दस हजार अस्सी रुपये छोड़ जाता है तो उसकी आय क्या थी। देखो जब मैंने आपको ये प्रश्न, अगर आपने परसेंटेज की लेक्चर देखे हैं तो वहाँ आपको मैंने एक टैब बताया होगा जहाँ किस प्रयोग का हो, शेष शब्द का प्रयोग हो। किस शब्द का, शेष शब्द का प्रयोग हो। तो जब भी शेष शब्द का प्रयोग हो आप इसको फ्रैक्शन से ही लगाना। तो बीस परसेंट की भिन्न कितनी बनेगी, एक बट्टे पाँच, तो पाँच से चार, बीस परसेंट की भिन्न एक बट्टे पाँच, मैं कहूँगा पाँच थी, पाँच में से एक अगर मैंने दे दी तो बची कितनी, चार। शेष का थर्टी परसेंट, तो थर्टी परसेंट की भिन्न बनाओगे आप जीरो से जीरो, मैं कहूँगा दस, दस में से कितनी, सात, मैं कहूँगा दस परसेंट दे दी तो दस से आप कहोगे नौ, ठीक, कितनी कहोगे, दस से नौ। हम इसको थोड़ा काट लेते हैं, मैं कहूँगा दो दूनी चार, दो पंचे दस, दो एकन दो, दो पंचे दस, पचम पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस और नौ सत्ते तिरसठ। मैं कहूँगा अगर शुरुआत में राशि एक सौ पच्चीस थी तो अब उसके पास सिर्फ बची कितनी, आप कहोगे सिक्सटी थ्री, आप क्या कहोगे सिक्सटी थ्री, ठीक। तो अब प्रश्न में देखो मैंने कुछ खर्च कर लिया और लास्ट में ट्रस्ट को दान कर दी, ठीक, उसने एक ट्रस्ट को दान कर दी। यदि उसके पास अब कितने रुपए बचे, दस हजार अस्सी, ठीक, कितने? दस हज़ार अस्सी। तो इसको मैं कैसे कर, तो हमारे पास बचे कितने? सिक्सटी थ्री। तो मैं कहूँगा ten double zero eight zero equal to six three. शुरुआत में मेरे पास वैल्यू कितनी थी? आपको हो गए वन ट्वेंटी फाइव। कितनी थी? वन ट्वेंटी फाइव। तो मैं इसे तीन से ही काट लूँ, आप सात से काट लो, आप नौ से काट लो, ठीक है। तो मैं नौ से काट लेता हूँ, मैं कहूँगा नौ सत्ते तिरसठ, नौ एक नौ हासिल लगी एक, नौ एक नौ, नौ दूनी अठारह, जी। मैं सात से काट लूँ, सात एक सात, सात छिंके बयालीस, एक सौ साठ बार। कितने बार? एक सौ साठ बार। अब एक सौ साठ का मल्टीपल आपको उसमें करना है तो सोलह पंचे अस्सी, हासिल लगी आठ, सोलह दूनी बत्तीस, चालीस जीरो, सोलह और चार बीस। इसका आंसर कितना आ जाएगा? बीस हजार इस प्रश्न का आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो इसको भी हम क्या करते हैं, क्लीन करते हैं। आते हैं हम लोग इसके नेक्स्ट क्वेश्चन पर। इसकी पीडीएफ आपको इसके टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी, ठीक है। एट में क्वेश्चन होगा आई थिंक हम लोगों का, हाँ जी एट में ही क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आठ। अब क्वेश्चन भी मैं डालता चलूंगा क्योंकि यहाँ नंबर्स नहीं लिखे हुए हैं, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को देखो, ये वैसे तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको मोस्ट इंपॉर्टेंट बना लो, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसको देखो क्या कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ एक आदमी कितना कमा रहा है, आप कहोगे तेरह हजार, हाँ। खर्च कितना कर रहा है, आप कहोगे नौ हजार, ठीक। ये आय थी, ये खर्च था। देखो इसको मैं इन रुपीज से भी कर सकता हूँ, लेकिन इसमें दिक्कत एक हो जाएगी कि इसमें कैलकुलेशन थोड़ी बढ़ जाएगी। तो जब भी इस तरीके को क्वेश्चन आए आपको जहाँ नंबर से दिए जाएं तो रुपए या खर्च दिया जाए, तो आप क्या करो, इनको रेशियो में कन्वर्ट कर दो। पंद्रह सत्ते एक सौ पैंतीस, पंद्रह छिक्के नब्बे, यानी इनका जो रेशियो मैंने डिवाइड कर दिया वो कितना कर दिया, सात अनुपात छः। लेकिन परसेंटेज में माने तो हम इसमें दो जीरो बढ़ा देते हैं, उससे कैलकुलेशन थोड़ी आसान हो जाएगी, ठीक है। एक मिनट, पंद्रह छक्के नब्बे, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, पंद्रह निम्मा, सॉरी बाय मिस्टेक मैं एक सौ पैंतीस, इसको थोड़ा और काट सकते थे तो ये नाइन इक्वल टू, ठीक है अब सही है, one three five double zero nine triple zero, दो जीरो से दो जीरो, पंद्रह छक्के नब्बे, पंद्रह निम्मा एक सौ पैंतीस, तीन त्रिका नौ, तीन दूनी छः, अब सही है तो तीन सौ और ये दो सौ, इनको किसमें रेशियो में डिवाइड कर लिया, तीन सौ और दो सौ रेशियो। मैं कहूँ आय आपकी तीन सौ है, खर्च आपका दो सौ है, तो बचत आप कितनी कर रहे हो, आप कहोगे सौ। आय आपकी तीन सौ, खर्चा आपका दो सौ, तो बचत आपकी कितनी हो गई? सौ। अब देखो यहाँ क्वेश्चन को क्या करना, मैं उसकी आय कितनी परसेंट बढ़ा देता हूँ, आप कहोगे चौदह परसेंट, तो आप क्या करो तीन सौ का चौदह परसेंट निकाल लो, तो तीन सौ का चौदह प्रतिशत बयालीस, आप जोड़ के चाहे तो तीन सौ बयालीस लिख लेना, ठीक है। दो सौ में सात परसेंट की वृद्धि हुई तो मैं कहूँगा चौदह की वृद्धि हुई, कितनी की हुई? चौदह की। आप इसको कर लेना दो सौ चौदह, ठीक है। अब आप इसमें से इसे घटाना, लेकिन मैं क्या करूँगा थोड़ा जल्दी करना, तो मैं इस मान को नहीं लूँगा, क्योंकि देखो जो डिफरेंस यहाँ बढ़ेगा वो आप यहाँ जोड़ के करोगे घटा के, फिर इसमें से इसको देखोगे, तो मैं क्या करता हूँ इसी में से इसे घटा लेता हूँ। तो बयालीस में से अगर मैं आपका चौदह घटा लूँ, समझना, बयालीस में से आपका मैं चौदह घटा लूँ तो कितना आप कहोगे ट्वेंटी एट। अगर आप तीन सौ बयालीस में से दो सौ चौदह भी घटाओगे ना तो आपका यहाँ एक सौ अट्ठाईस बचेगा, ठीक है। बात वही पड़ेगी, यहाँ से यह कितना बढ़ गया अट्ठाईस। अब मैं कहता हूँ अगर पहले बचत सौ थी, अब कितनी हो गई अट्ठाईस बढ़ गई, तो मैंने उसी बचत का प्रतिशत पूछा है, तो कितनी बढ़ी आप कहोगे ट्वेंटी एट। मैं कहूँगा कहाँ से, आप कहोगे सौ से, और प्रतिशत के लिए भी आप क्या यूज करोगे सौ, तो सौ से सौ खत्म, ये आंसर इसका कितना आएगा ट्वेंटी एट प्रतिशत। अगर आप परसेंटेज की वीडियो देखोगे जाके तो वहाँ ये क्वेश्चन आपको मिलेगा, ठीक है। तो इसको भी हम क्या करते हैं क्लीन करते हैं, आते हैं हम लोग इसके नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर नाइन। जस्ट पिछला क्वेश्चन है वही ये क्वेश्चन है। वहाँ आपको रुपीस दिए जाते थे, यहाँ आपको परसेंटेज में मान दिए। तो देखो करना कैसे, मैं कहता हूँ एक व्यक्ति अपनी आय का कितना पचहत्तर, मैं कहूँ अगर पचहत्तर खर्च कर रहा है तो कमा कितने रहा होगा, आप कहोगे सौ। अगर सौ कमा रहा है पचहत्तर खर्च कर रहा है तो बचाए कितने होंगे, आप कहोगे पच्चीस। कितने पच्चीस, ठीक, यही हुआ। अब आप चाहो तो इनको काट के रेशियो में बना लो, मेरे हिसाब से रेशियो में बना लो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। मैं इसको काट लेता हूँ इन सभी को रेशियो में, तो मैं क्या कहूँगा पच्चीस चौको सौ, पच्चीस तीय पचहत्तर और पच्चीस एकन पच्चीस, यानी अगर मैं चार रुपये कमा रहा हूँ उसमें खर्च कितने कर रहा हूँ तीन रुपये, तो बचा कितने रहा हूँ आप कहोगे एक रुपये, ठीक है। तो इसमें क्या करूँ मैं जीरो बढ़ा दूँ, क्योंकि परसेंटेज में वैल्यू है तो, तो जीरो बढ़ा दूँ तो उससे क्या होता है कैलकुलेशन थोड़ा आसान हो जाती है। मैं कहता हूँ चार सौ रुपये थे, तीन सौ आपने खर्च कर लिए, बचाए कितने आप कहोगे सौ रुपये। मैं कहता हूँ उसकी आय बढ़ गई बीस परसेंट, आप चार सौ का सीधा बीस परसेंट निकालेंगे कितना निकलेगा आप कहोगे अस्सी। ये फास्ट मेथड है, ये सभी जल्दी जल्दी। आप मैं कहता हूँ खर्च में दस परसेंट की वृद्धि होगी, दस के तीस तो आप कहोगे तीस। मैं कहूँगा अगर अस्सी रुपये बढ़े और तीस रुपये खर्च भी बढ़ गया तो अब बचत कितनी बढ़ी होगी आप कहोगे पचास।
अगर आप इसे 480 करोगे, 330 करोगे और इसमें से इसे घटाओगे तो 150 ही मिलेगा। मैं कहूँ पहले 100 बचत कर रहे थे, अब आप कितनी बचत कर रहे हो, आप कहोगे 150। मैं कहूँ कितनी बढ़ गई, आप कहोगे 50। मैं कहूँ कहाँ से, आप कहोगे जब 100 से बढ़ी तो सीधा सीधा आंसर कितना हो जाएगा उसका, 50% ही इस प्रश्न का क्या आ जाएगा आंसर, सॉरी सी ऑप्शन। कौन सा ऑप्शन, सी। क्वेश्चन नंबर कौन सा था ये, 9 था। क्वेश्चन नंबर कौन सा था ये, 9 था। इसको भी हम करते हैं रब, आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर अपने 10 पे, ठीक है। इसमें क्वेश्चन नंबर 10 मैं कहता हूँ 20% अंक प्राप्त करता है, 30 अंकों से फेल हो जाता है, 32% प्राप्त होता है, 42 अंक अधिक आते हैं, तो सीधा सीधा आपको 32 वाला मान ऊपर रख लो, 42 अंक हो गए। मैं कहूँगा 20% नीचे रख दिए, 30 अंकों से असफल हो गए, इसके अधिक आए थे, इसके कम आए थे, इसमें से इसे घटा दिया, तो आप क्या कहोगे 12 बराबर कितने, 72। लेकिन मैंने जब आपसे बोला था कि उत्तीर्ण प्रतिशत निकालना हो कभी भी तो इस इक्वेशन को अलग लिख लो। मैं कहूँगा 72 नंबर बराबर कितने प्रतिशत, 12%। मैं कहूँगा एक नंबर बराबर कितने, तो आप कहोगे बारह बट्टे बहत्तर। यहाँ से आप क्या करो, इस नीचे वाले का, इसके कितने नंबर थे, 30 नंबर, नंबर से बराबर परसेंटेज निकालने, तो मैं कहूँ 30 नंबर बराबर कितनी परसेंट, तो आप कहोगे बारह बट्टे बहत्तर गुणा तीस, बारह एक बारह, बारह छः बहत्तर, छः पंचे तीस, यानी कितनी प्रतिशत, आप कहोगे 5। कितनी, 5%। कितनी प्रतिशत, 5%। यानी उसके देखो जब 30 नंबर कम थे तो परसेंटेज कितनी आई थी, 20। अगर मैं कहूँ उसके 30 नंबर की जगह परसेंटेज मेरी कितनी निकली, 5। अगर मैं ये कहता कि उसके 30 नंबर और आ जाते तो वो पास हो जाता, लेकिन उसकी परसेंटेज तब कितनी थी, 20। और अगर 30 नंबर बराबर परसेंटेज बनी थी मेरी 5, तो मैं कहूँ अगर 20 में मैं 5 जोड़ दूँ तो पासिंग नंबर कितना हो गया, आप कहोगे 25%। आप क्या कहोगे, 25% पे वह व्यक्ति पास हो जाएगा, यानी उत्तीर्ण प्रतिशत यानी पासिंग परसेंटेज कितना आ जाएगा, आप कहोगे 25। ये क्वेश्चन नंबर आपका 10 था, ठीक है। तो इसको भी हम लोग क्या करते हैं, रब करते हैं, आते हैं क्वेश्चन नंबर 11 पे, ठीक है। ठीक, ये देखो क्वेश्चन नंबर 11, थोड़ा नीचे रख दे, ऊपर लोगो आएगा तो वो थोड़ा कट सकता है। देखो प्रश्न, एक व्यक्ति 70% इंग्लिश में, इंग्लिश में 70%, मैथ में 80%, और दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण कितना है, टेन, सॉरी 10%। अब यहाँ देखो ये भी पासिंग थे, ये भी पास थे, लेकिन यहाँ ये कितना आ गया, फेल आ गया। तो आप क्या करोगे, जो बीच में दिया जाए उसी को क्या करो, इन दोनों के अकॉर्डिंग कन्वर्ट कर लो। तो अगर उसमें 70% पास है तो फेल कितने होंगे, आप कहोगे 30। मैं कहूँ अगर 80% पास है तो फेल कितने होंगे, आप कहोगे 20। मैं कहूँ तो टोटल फेल कितने, आप कहोगे 10। 20 में से 10 गया 10, 30 में से 10 गया 20, यही बचा।
यदि 144 अभ्यर्थी अनुत्तीर्ण हुए हैं, देखो ये भी फेल का आ गया, ये भी फेल का आ गया, ये भी फेल का आ गया। आप अगर इसको ज़्यादा डिटेलिंग में समझना है तो आप परसेंटेज की जो प्रीवियस वीडियो डली है आप उनको देख लीजिए, तो आप इन्हें सब मैं कहता हूँ टोटल फेल कितने हुए हैं, तो आप कहोगे 20, 30, 40। कितने फेल हुए टोटल? आप कहोगे 40। मैं कहूँगा 40% फेल हुए तो पास कितने हुए होंगे, तो आप कहोगे 60%। और दोनों में पास विद्यार्थियों की संख्या कितनी थी? 144। तो मैं कहूँगा 144 वैल्यू किसकी होगी? 60 की। मैं कहूँगा कुल अभ्यर्थी, तो कुल अभ्यर्थी कितने? 100 प्रतिशत में जीरो से जीरो, छः दूनी बारह, छः चौका चौबीस, यानी टोटल विद्यार्थी क्लास में कितने होंगे? आप कहोगे 240। कितने होंगे? 240 विद्यार्थी इस पूरी क्लास में होंगे। ठीक, क्वेश्चन नंबर 11, ठीक है, तो इसको भी क्या करते हैं हम लोग, रब करते हैं, आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 12 पे। क्वेश्चन नंबर 12 पे अब थोड़ा क्वेश्चन जल्दी जल्दी लगाएंगे वरना वीडियो थोड़ा बड़ी हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ देखो ये सिंपल सा था, 73% ये भी पास दिए हैं, 70% जीएस में ये भी पास दिए हैं और 60% दोनों में पास। तो यहाँ कन्वर्ट नहीं करना क्योंकि ये भी पास है, ये भी पास है और ये भी पास ही है, ये भी क्या है, पास ही है, ये भी क्या है, पास ही है। तो हमें क्या करना है, इसमें से इसे घटाना है आपको। तो आप कितने कहोगे, 9 बचे। मैं कहूँ इसमें से इसे घटाना है तो आप क्या कहोगे, 6 बचे। ठीक, मैं कहूँगा टोटल जो पास है, अगर दोनों विद-, दोनों विषयों में असफल, ये फेल के दिए हैं, कितने दिए हैं, 6300। ठीक, मैं कहूँगा टोटल फेल कितने हुए, टोटल पास कितने हुए, तो आप कहोगे छः चार सत्तर, सेवेंटी नाइन परसेंट क्या हुए, पास हुए। इसको आप क्या करो, 100 में से घटा दो तो एक, ठीक, 21% क्या हुए होंगे, फेल होंगे। इसको मैं 100 में से घटा दिया, क्या किया, 100 में से मैंने घटा दिया तो 21% क्या हो गए उनके, फेल हो गए। ठीक है, तो ये वैल्यू किसकी हो जाएगी, 21 की। मैं कहूँ टोटल कितने, तो आप कहोगे 100, इक्कीस दिए तिरसठ, आंसर कितना, 30,000। आंसर कितना आ जाएगा, 30,000 इस प्रश्न का उत्तर आ जाएगा। ठीक, तो इसको भी हम क्या करते हैं, क्लीन करते हैं, रब करते हैं, आते हैं हम लोग। ये क्वेश्चन नंबर आपका 12 था, बारहवां। ठीक, आते हैं क्वेश्चन नंबर 13 पे। इसकी आपको पीडीएफ मिल जाएगी, आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करेंगे, ठीक है, वहाँ आपको इसकी पीडीएफ भी प्रोवाइड हो जाएंगी। ठीक, अब यहाँ देखिए ये आ गया वोटिंग वाले क्वेश्चन। क्या है वोटिंग वाले क्वेश्चन, और बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन रहते हैं ये। देखो मैंने इनका एक तरीका बताया आपको, अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है तो शायद वीडियो नंबर 6 वहाँ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा यूट्यूब चैनल पे। जब आप Gurukul Academy By ANA YouTube channel पे आओगे तो प्लेलिस्ट में जाओगे तो वहाँ परसेंटेज की आपकी प्रॉपर वीडियो मिलेंगी। जितने भी अभी तक ये क्वेश्चन आप कर रहे हो उसका ज़्यादातर 80% क्वेश्चन आपको वहाँ मिल जाएंगे।
वैध मतों का। जब भी ये वैध वोटों वाला क्वेश्चन आया था, मैंने कहा था इसको लगाने का सबसे बेस्ट मेथड होता है एक्स का मेथड। ठीक, मैं कहता हूँ टोटल वोट एक्स थे, कितने परसेंट लोगों ने वोट डाले, आप कहोगे पचहत्तर, तो मैं कहूँगा एक्स का कितने परसेंट वोट डाला, यानी आप कहोगे पचहत्तर परसेंट। ठीक, इतने वोट डले हैं, इसी में से अवैध कितने हुए, आप कहोगे दो परसेंट, मैं कहूँगा दो परसेंट दो बट्टे सौ, मैं दो एकन दो, दो पंचे दस काट देता हूँ, मैं कहूँगा एक बट्टे पचास। मैं कहूँगा अगर वोट पचास डले थे तो उसमें अवैध कितना हो गया एक, तो आप कहोगे वैध वोट कितने बचे, आप कहोगे उनचास बट्टे पचास। अब इस उनचास बट्टे पचास वोटों में हुआ क्या कि एक को कितने मिले पचहत्तर परसेंट, तो दूसरे को कितने मिलेंगे आप कहोगे पच्चीस परसेंट। मैं कहूँगा डिफरेंस कितने का, आप कहोगे पचास का। डिफरेंस कितने का पचास, यानी जो जीते और हार का फैसला हुआ होगा, एक उम्मीदवार को नौ हजार दो सौ इकसठ वोट मिले जो वैध वोटों को, ओ सिंपल है, इसमें आपको देखो ये जीत हार के वोट नहीं दिए गए, ये सीधा सीधा दिया गया है कि जितने वोट वैध थे उसमें से उसे जो मिले हैं नौ हजार दो सौ इकसठ, वो क्या है वैध वोटों का पचहत्तर परसेंट। तो ये सीधा सीधा जो वैध वोट ही देखो टोटल वोट ये इतने लोगों ने डाले, ये अवैध नकाल के ये क्या बचे वैध, तो यहाँ तक की जो चीज है ये है वैध वोट, वैध मत, और वैध मत का उसे कितना मिला पचहत्तर, तो मैं कहूँगा इसका उसको कितना मिल गया पचहत्तर परसेंट, जो कितने के बराबर है नाइन टू सिक्स वन के बराबर है, नाइन टू सिक्स वन के बराबर। तो अब आपकी बची है कैलकुलेशन जिसको मैं काटता हूँ, मैं कहूँगा पच्चीस तीन पचहत्तर, पच्चीस चौको सौ, पच्चीस तीन पचहत्तर, पच्चीस चौको सौ, ठीक, ये कट गए। और कुछ कटेगा? आई थिंक मुझे नहीं लगता कि कुछ कटेगा, तो इसे तीन से ही काटना शुरू करते हैं। ठीक, तीन से काट लो या आप नौ से काट लो, सेवन से काट लो, जिससे भी आपको कैलकुलेशन करना है आप काट सकते हो। तो मैं क्या करता हूँ, तीन तरका नौ हो गया, तीन से काट लेता हूँ, तीन तरका नौ, ठीक, जीरो, तीन तरका नौ, जीरो, तिरी अठे चौबीस, दो तिसत्ते इक्कीस, ठीक, यही हुआ। इसको फिर तीन से काट लेते हैं आप, एक और तीन सौ तो तीन एकन तीन, जीरो, तीन दूनी छः, तीन नंबर सत्ताईस। इसको सात से काट लो आप, सत्ते उनचास, सात एकन सात, सात चौको अट्ठाईस, सत्ते उनचास, ठीक, सात दूनी चौदह, सात एकन सात। थोड़ा कैलकुलेशन थोड़ा बड़ी हो गई है लेकिन कोई दिक्कत नहीं। तो ये ऊपर वाली संख्याओं से सब कट गया, तो x बराबर यहाँ कितना बचा इक्कीस, और ये देखो पचास उधर गए, चार उधर गए और चार उधर गए। तो करना क्या है, पाँच चौको बीस, पाँच चौके बीस या चार चौके सोलह, सोलह पंचे अस्सी, तो इक्कीस गुणा आठ, जीरो जीरो आठ एक आठ, आठ दूनी सोलह, यानी इसका आंसर कितना आ जाएगा सोलह हजार आठ सौ। देखो कैलकुलेटिव पार्ट है वो आप खुद सॉल्व कर सकते हो, तो जैसे मैंने किया जरूरी नहीं है आप उस तरीके से कैलकुलेशन काटो, आपको जैसा भी सुटेबल लगे आप उसको कैलकुलेटिव काट देना। तो इसको भी हम क्या करते हैं, रब करते हैं, आते हैं हम लोग इसके नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Question number I think eleven, twelve, thirteen, I think thirteen हम लोग कर चुके हैं, हम लोग फोर्टीन क्वेश्चन करेंगे, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन ये रहा। देखो ये बिल्कुल इजी था। एक चुनाव में तीन उम्मीदवार हैं, मैं कहता हूँ टोटल वोट अगर सौ थे, सौ में से एक को चालीस परसेंट मिल गए, दूसरे को छत्तीस परसेंट मिल गए, तो तीसरे को, तो तीसरे को कितने मिले, तो भाई सौ में से चालीस से आपको हो गए सेवेंटी सिक्स मिल गए इसे, तो बचे कितने ट्वेंटी फोर। तीसरे को वोट कितने मिलेंगे, तभी तो टोटल हंड्रेड होगा। और टोटल वोट कितने थे आपको हो गए three six triple zero, value किसकी हो गई हंड्रेड की। मैं कहूँगा तीसरे को कितने मिले आपको हो गए दो जीरो से दो जीरो काटने, आपको छत्तीस इंटू ट्वेंटी फोर करना है, तो छः चौक चौबीस, ठीक है, और तीन दूनी छः सात आठ, ठीक। तो सीधा आप इसका मल्टीप्लाई कर लो। देखो अब इसको मल्टीप्लाई कैसे करना है, मैं कहूँगा छः इंटू चार, तो सिर्फ क्या ऑप्शन है, एक ये ऑप्शन में एक ये ऑप्शन में, जिसमें इकाई अंक चार आ रहा है, इसमें भी है, तो इसका मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको। छत्तीस इंटू ट्वेंटी फोर, तो चौक चौबीस की चार, चार तीन बारह, छः दूनी बारह, बारह बारह चौबीस और दो छब्बीस की छः, हासिल लगी दो, तीन दूनी छः और सात आठ, यानी एट सिक्स फोर और जीरो। यही इस प्रश्न का क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा eight six four into zero ही इस प्रश्न का क्या होगा, आंसर होगा। आई थिंक ये क्वेश्चन नंबर थर्टीन था, नहीं फोर्टीन था, सॉरी क्वेश्चन नंबर फोर्टीन था। नंबर्स नहीं डालते तो प्रॉब्लम होती है मुझे क्वेश्चन नंबर में, ठीक है। तो इसको क्या करते हैं हम लोग, रब करते हैं, आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे, ठीक ठीक, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे। अब यहाँ देखो, आज के हम लोग इतनी वीडियो रखेंगे, आपके जो बाकी के आपको पीडीएफ पूरी ट्वेंटी फाइव क्वेश्चनों की मिल जाएगी, बाकी के अगले जो पीडीएफ डालेंगे उसमें इंक्लूड कर देंगे। पचास साठ परसेंट के पास काऊ है, थर्टी परसेंट के पास भैंस है और पंद्रह परसेंट के पास दोनों है। तो मैं क्या कहूँ, सिंगल सिंगल निकाल लो। साठ में से आप कहोगे पंद्रह, मैं कहूँगा थर्टी, फोर्टी फाइव, ठीक, और तीस में से आपको हो गए पाँच तो ऐसे लोग जिनके पास कुछ ना कुछ है वो लोग कितने होंगे, पंद्रह पंद्रह तीस और ये सेवेंटी फाइव परसेंट के पास कुछ ना कुछ है, यानी बैल या भैंस में से कुछ ना कुछ उनके पास है। ऐसे कितने लोग जिनके पास कुछ भी नहीं है, तो आप कहोगे पच्चीस परसेंट लोगों के पास कुछ भी नहीं है। पूरे परिवारों की संख्या कितनी थी, आप कहोगे छियानवे, तो और ये वैल्यू किसकी होगी, हंड्रेड के बराबर, कुल की है तो हंड्रेड के बराबर होगी। मैं कि इनके पास भैंस या गाय नहीं तो आप कितने निकले थे, पच्चीस, मैं पच्चीस तो पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस चौको सौ, चार दूनी आठ, चार छिंके, चार दूनी आठ, चार चौको सोलह, यानी चौबीस परिवारों के पास न गाय है ना भैंस है। तो उसको भी हम क्या करते हैं, रब करते हैं। आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे। तो चलो जल्दी पूरी कर ही लेते हैं जितने बचे हुए क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, तो क्या है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन ये है, दो चुनावों में एक उम्मीदवार को पहले को कुल वैध वोटों का फिफ्टी परसेंट मिल गया। कुल वोटों में से पच्चीस परसेंट वोट अवैध थे। वोटों की कुल संख्या चौरासी सौ थी। ज्ञात करें दूसरे उम्मीदवार को कुल कितने वोट मिले। देखो यहाँ भी क्या है, कुल वैध वोट। जब भी ये वैध वोट का क्वेश्चन आए आप हमेशा इसे एक्स से लगाना, तो आप जल्दी लगा लोगे। मैं कहता हूँ टोटल वोट अगर एक्स थे उसमें से अवैध कितने हो गए पच्चीस, मैं कहूँगा पच्चीस परसेंट की बिना आप कहोगे पच्चीस बट्टे सौ, मैं कहूँगा पच्चीस सेकंड पच्चीस, पच्चीस चौको सौ, यानी भिन्न एक बट्टे चार। मैं कहूँगा टोटल वोट चार थे, चार में से एक अवैध हो गए तो वैध कितने बचे आप कहोगे तीन बट्टे चार, ये वैध वोट हो गए। और कुल वैध वोटों का एक को कितना मिला बावन, तो एक को कितना मिला होगा अड़तालीस। मैं कहूँगा अंतर आप कहोगे चार परसेंट का, कितना डिफरेंस से जीता होगा वो चार परसेंट, यानी कुल वोटों की संख्या, सॉरी क्वेश्चन में दिया ही है कुल वोटों की संख्या, तो हमें और दूसरे उम्मीदवार को कितने मिले यही पूछा था ना, तो मेरे कुल वोट कितने दिए हैं एट फोर डबल जीरो, या एक्स की जगह कुल vote eight four double zero, eight four double zero का कितना तीन बट्टे चार भाग आपका डाला गया, पच्चीस परसेंट अवैध हो गए तो तीन बट्टे चार भाग वोट डाला गया, और एक को कितना मिला उसका फिफ्टी टू परसेंट, तो एक को कितना मिला होगा फोर्टी एट परसेंट। ठीक है, यही हो गया। तो ज्ञात करो दूसरे उम्मीदवार को कुल कितने वोट मिले, यही था क्वेश्चन। तो अब यहाँ सीधा सीधा आपको कैलकुलेशन करनी है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, दो जीरो से आपके दो जीरो, चार एकन चार, चार दूनी आठ, चार एकन चार, इक्कीस तिया तिरसठ इंटू फोर्टी एट, तिरसठ इंटू फोर्टी एट। तो सीधा सीधा आपको इनका मल्टीप्लाई करना है। तो आप क्या करो, आठ दिया चौबीस। सिर्फ एक ही ऑप्शन है जिसका इकाई अंक कितना है, चार है। तो सीधा आंसर आप ये कर दोगे तीन हज़ार चौबीस है, आप मल्टीप्लाई कर लो, यही इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है, तीन हज़ार चौबीस। तो उसको भी हम क्या करते हैं, रब करते हैं। आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर अपने सत्रह पे। क्वेश्चन नंबर सत्रह ये रहा, देखो ये सिंपल था। शेष क्या शब्द आ गया, शेष शब्द। तो बीस परसेंट की बनी एक बट्टे पाँच, पाँच से चार, पच्चीस परसेंट की बनी एक बट्टे चार, चार से तीन, पंद्रह परसेंट की तीन बट्टे बीस, बीस से सत्रह। और वन मिनट, ये क्वेश्चन थोड़ा सा देखते हैं, रुको। ए, क्या कह रहा है, एक व्यक्ति एक मिस्टर एक्स अपनी मासिक आय का बीस परसेंट घरेलू खर्च पर खर्च करता है, शेष में से पच्चीस परसेंट शिक्षा पर, पंद्रह परसेंट परिवहन पर, पंद्रह परसेंट मनोरंजन पर खर्च करता है। इन सभी खर्चों के बाद उसके पास सिर्फ एक शब्द के बाद शेष राशि बची है। क्या बचा, शेष में से सिर्फ। इसके बाद यहाँ उन्होंने कहीं दोबारा शेष शब्द का प्रयोग नहीं किया है, तो इसको आपको थोड़ा बेसिक ही लगाना पड़ेगा। क्या कहता हूँ देखो, मैं कहता हूँ अगर सौ रुपये थे, सौ रुपये में से आपने बीस परसेंट क्या कर दिए, खर्च कर दिए। बीस परसेंट क्या कर दिए आपने, खर्च कर दिए, तो आपके पास बचे कितने, मैं कहूँगा अस्सी प्रतिशत। कितने बचे, अस्सी। अब अस्सी में से ही आपने पच्चीस परसेंट शिक्षा पर, पंद्रह परसेंट परिवहन पर, पंद्रह परसेंट दवाइयों पर और दस परसेंट मनोरंजन पर खर्च कर दिया, तो ये कितना हो गया, मैं कहूँगा पच्चीस और दस, पंद्रह पंद्रह तीस, चालीस, चालीस और पच्चीस पैंसठ, चालीस और पच्चीस पैंसठ, ठीक। तो यानी ये जो टोटल था वो कितना हो गया, पैंसठ खर्च हो गया। आपके पास सिर्फ थे कितने, अस्सी, अस्सी में से आपने पैंसठ खर्च कर दिए, आपके पास बचे कितने होंगे, आपको हो गए पंद्रह। कितने बचे होंगे, पंद्रह बचे होंगे आपके पास, ठीक है। आपके पास कितने बचे होंगे, पंद्रह। ठीक। तो क्या हुआ, पंद्रह कितने थे, nine eight double zero, nine eight double zero value किसकी हो गई, पंद्रह की। मान किसका चाहिए, सौ का, ठीक है। तो आप इसको अगर काटोगे लगभग, ठीक है, तो ये देखो ये पॉइंटों में भले भी प्रॉपर आंसर नहीं दिए, लेकिन लगभग में ये आंसर निकलेगा आपके जाके, ठीक है। आपका आंसर भले भी पॉइंटों में रहेगा, लेकिन आपका ये आंसर लगभग में निकलेगा जाके तो पंद्रह चिक्के नब्बे हासिल लगी, पंद्रह सत्ते एक, पंद्रह चिक्के नब्बे हासिल लगी आपकी आठ, पंद्रह पंचे पचहत्तर हासिल लगी पाँच, पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह तिया पैंतालीस, इस तरीके से ये पॉइंट चलते रहेंगे, ठीक है। तो जब इसका सौ का मल्टीप्लाई करो तो सिक्स फाइव लगभग ये आंसर। इसके बाद पॉइंट थ्री थ्री बढ़ता रहेगा, लेकिन लगभग आपका आंसर कितना आएगा, sixty five comma three three three. यही इस प्रश्न का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक। तो उसको भी हम क्या करते हैं, क्लीन करते हैं। आते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आई थिंक सत्रह था ये, हाँ बिल्कुल सत्रह था। क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग अठारह पर। देखो, एक परीक्षा में लड़कों और लड़कियों का न्यूनतम उत्तीर्ण अंक तीस परसेंट और पैंतालीस परसेंट है। लड़के ने दो सौ अस्सी अंक प्राप्त किए और अस्सी अंकों से क्या हुआ, फेल हो गया। अगर एक लड़की ने एक सौ आठ अंक प्राप्त किए हों तो उसके पास होने के लिए कितने अंकों की, देखो लड़के ने कितने अंक प्राप्त किए, आप कहोगे टू एट जीरो, कितने अंकों से फेल हो गए, अस्सी। अगर इसके अस्सी अंक और आ जाते तो ये पास हो जाता, तो आप कहोगे बिल्कुल पास हो जाता। यानी इसके नंबर कितने आने चाहिए थे, तीन सौ साठ, और तीन सौ साठ पे वो पास होता। और पासिंग परसेंटेज लड़कों के लिए कितना है, आप कहोगे पैंतालीस, लड़कों के लिए कितना है पैंतालीस, ठीक है। तो अगर लड़कों के लिए पैंतालीस परसेंट है तो लड़कियों के लिए कितना है तीस, तो मैं कहूँगा तीस परसेंट का मान निकाल लो, पता चल जाएगा कि लड़कियों के लिए पासिंग नंबर कितने हैं। तो मैं कहूँगा नौ पंचे पैंतालीस, नौ चौके छत्तीस, पाँच एकम पाँच, पाँच छक्के तीस, छः चौक, यानी लड़कियों को पास होने के लिए कितने नंबर चाहिए, सिर्फ और सिर्फ दो सौ चालीस नंबर चाहिए। जबकि एक लड़की के आए थे कितने, एक सौ आठ, तो उसको दो सौ चालीस में से अगर मैं एक सौ आठ घटा दूं तो दो तीन वन, यानी एक सौ बत्तीस अंक अगर उसके और आ जाते तो वो क्या होती, पास हो जाती। आंसर कितना, एक सौ बत्तीस अंश, कितना, एक सौ बत्तीस अंश प्रश्न का आंसर आ जाएगा। आई थिंक अठारहवां क्वेश्चन है ये, इसको भी करते हैं हम लोग क्लीन। आते हैं क्वेश्चन नंबर हम लोग उन्नीस पे। तो प्रश्न क्या है, दस परसेंट मतदाताओं ने अपने मत का प्रयोग नहीं किया, दस परसेंट वोट अवैध हो गए, जीतने वाले को वैध मतों को। प्रश्न में क्या मिल गया, वैध मत मिल गए, तो सीधा सीधा एक्स दस परसेंट ने मत का प्रयोग नहीं किया, दस परसेंट की भिन्न बनेगी एक बट्टे दस, दस में से एक ने वोट नहीं डाला, डाले कितने, नौ बट्टे दस। फिर दोबारा दस परसेंट वो अवैध हो गए तो भिन्न एक बट्टे दस, दस में से एक वोट अवैध हो गए, वैध कितने हुए, नौ बट्टे दस। अगर जीतने वाले को कितने मिले, चौवन, तो हारने वाले को आप कहोगे छियालीस, आई थिंक छियालीस। इनका डिफरेंस कितना हुआ, आप कहोगे आठ परसेंट, यानी वो कितने डिफरेंस से जीता, आठ परसेंट। तो मैं कहूँगा आठ प्रतिशत मत से जीत गए और जीते कितना, one six two double zero से। यही था प्रश्न का पूरा सारांश। मैं चार से काट लेता हूँ, चार दूनी आठ, ये आया पच्चीस, ये इसको ऐसे ही रहने देता हूँ क्योंकि नीचे हंड्रेड बनेंगे, सीधा मल्टीप्लाई करने में हमें आसानी होगी, तो मैं आठ अपॉन हंड्रेड ही रहता हूँ। ठीक, नौ एक नौ, नौ एक नौ, नौ अट्ठे बहत्तर, नौ एक नौ, नौ दूनी अठारह, नौ दूनी अठारह। मतदाता चार एक चार, चार दूनी आठ, चार पंचे बीस, दो एक दो, दो पंचे दस। पचम एक्स का मान चाहिए तो इस पाँच का मल्टीप्लाई पचम पच्चीस और के पीछे तीन जीरो। आंसर बी, पच्चीस हजार इस प्रश्न का क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। ठीक है, पच्चीस हजार प्रश्न का क्या आ जाएगा, उन्नीसवां क्वेश्चन था ये। इसको भी क्या करते हैं हम लोग, क्लीन करते हैं, आते हैं क्वेश्चन नंबर हम लोग बीस पे। ठीक, क्वेश्चन नंबर किस पे, बीस पे। देखो प्रश्न बिल्कुल इजी है। यदि किसी संख्या में चौंसठ जोड़ दिए जाए तो संख्या स्वयं की एक सौ सोलह हो जाती है। मैं एक सौ सोलह वैल्यू किसकी, एक सौ सोलह परसेंटेज की भिन्न बना ली। मैं कहूँगा एक सौ सोलह बट्टे सौ। मैंने कहा अगर संख्या सोलह थी, संख्या सोलह थी, उसमें स्वयं की एक सौ सोलह परसेंट जोड़ ली गई तो कितनी हो गई, एक सौ सोलह हो गई। कितनी हो गई, एक सौ सोलह हो गई। यहाँ जुड़ा कितना आपका हो गई, सोलह। कितना जुड़ा, सोलह। प्रश्न में कितना जुड़ा, चौंसठ। चौंसठ वैल्यू किसकी हो गई, सोलह की। मैं कहूँ मूल संख्या कितनी थी, आपको हो गई सौ। सोलह चौको चौंसठ, चार सौ आंसर। चार सौ प्रश्न क्या आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा। अगर इसे आप बेसिक लगाना है तो बेसिक देखो क्या लगेगा इसका। मैं कहता हूँ वह संख्या मेरी x है, x में मैं कितना जोड़ दूँ, सिक्सटी फोर। कितना जोड़ दूँ, सिक्सटी फोर। तो यह संख्या स्वयं की कितनी हो जाती है, एक सौ सोलह, सोलह प्रतिशत। इसको उधर लेके जाओगे, इधर बचा चौंसठ, मैं कहूँगा एक सौ सोलह एक्स बट्टे हंड्रेड माइनस एक्स। इसको जब मैं सोल्व करूँगा सौ इधर आ गए तो एक सौ सोलह एक्स माइनस सौ एक्स बट्टे हंड्रेड। ये बचे कितने, चौंसठ, ऊपर बचे कितने, सोलह एक्स बट्टे सौ, सोलह एक सोलह, सोलह चौको चौंसठ, ये चार इधर कितना आ जाएगा, चार सौ आंसर फिर भी आएगा। तो बेसिक में कहा इतना टाइम वेस्ट करोगे, सीधा फ्रैक्शन बनाओ और क्वेश्चन को पढ़ते चलो और उसका आंसर निकल आएगा। ठीक, तो इसको भी क्या करते हैं हम लोग, रब करते हैं, आते हैं क्वेश्चन नंबर हम लोग ट्वेंटी वन पे। ठीक है, देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन मिश्रण से, बिल्कुल ईजी सा क्वेश्चन है। टोटल मिश्रण कितना है आपका, कहोगे अस्सी लीटर। मिल्क कितना है उसमें, टेन परसेंट। मिलाया क्या जा रहा है, पानी के, पानी को अस्सी प्रतिशत बनाने के लिए, पानी को अस्सी प्रतिशत बनाने के लिए। अब यहाँ देखना, यहाँ ये मिल्क था और जो बीच में परसेंटेज आएगा वो कितने का आएगा, वाटर अस्सी परसेंट।
कितना दूध मिलाना चाहिए? तो देखो वाटर कितना हो गया अस्सी, तो अगर यहाँ मिल्क टेन है तो यहाँ वाटर कितना हो जाएगा आपको हो गया नाइन्टी। ठीक है, देखो वाटर ही वाटर लेना है तभी सेम वैल्यू ही एलिगेशन में घटती है। मिलाया क्या जाना, मिल्क, वाटर तो नहीं मिलाया जाना, तो ये क्या रहेगा जीरो। ये आया अस्सी, ये आया दस। शुरुआत में टोटल मिश्रण अस्सी, जो वैल्यू किसकी होगी अस्सी की, तो अस्सी वैल्यू अस्सी की, मान किसका चाहिए दस का, ये खत्म, आंसर कितना आ जाएगा दस लीटर। इस प्रश्न का आंसर आ जाएगा दस लीटर क्या आ जाएगा इस प्रश्न का आंसर आ जाएगा। अगर आपको ये क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है तो आप क्या करो, परसेंटेज की जो प्रीवियस वीडियो उनमें देखो जाके, तो इस टाइप के हमने बहुत सारे क्वेश्चन करवाए हैं बिल्कुल बेसिक से लेकर, ठीक है। तो उसको भी क्या करते हैं हम लोग रब करते हैं, आते हैं क्वेश्चन नंबर हम लोग ट्वेंटी टू पे। देखो किसी भिन्न के अंश में बीस परसेंट की कमी हर में, देखो एक्स अंश हो गया वाई हर हो गया, कितने परसेंट की कमी बीस, सीधा अस्सी लिखना है आपको। चालीस परसेंट अधिक आपको एक सौ चालीस करना है, वैल्यू कितनी हो जाए सोलह बट्टे उन्नीस हो जाए। जीरो से जीरो, दो चौको आठ, दो सत्ते चौदह, चार एक चार, चार चौको सोलह, सात चौको अट्ठाईस बट्टे, ये इस प्रश्न का क्या आ जाएगा आंसर आ जाएगा। इजी सा क्वेश्चन होता है, इसमें कुछ नहीं होता है, आपको सीधा सीधा करना होता है। अंश में जितने की कमी दी जाए उतने की कमी कर दे, हर में जितने की वृद्धि दी जाए उतनी वृद्धि कर दो, बराबर वैल्यू करनी होती है। इसको भी क्या करते हैं हम लोग रब करते हैं, आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पे। देखो अस्सी परसेंट बोरिक अम्ल में सौ एम एल टोटल मिश्रण कितना है सौ एम एल, बोरिक अम्ल कितना है अस्सी परसेंट, और बाद में बोरिक अम्ल ही रह गया, तो यहाँ पे सीधा सीधा उसमें देखो मिल्क देके वाटर दे दिया था, यहाँ सीधे सीधी वैल्यू दी है, बोरिक अम्ल अस्सी था, बाद में कितना रह गया पचास, मिलाया क्या गया पानी। देखो मैंने आपको जब क्लास में पढ़ाया है ये क्वेश्चन, इसकी प्रीवियस वीडियो में वहाँ दिया गया, अगर बोरिक अम्ल दिया जाए और यही अगर मिलाया जाता तो यहाँ वैल्यू सौ होती, लेकिन यहाँ बोरिक अम्ल दिया गया और मिलाया क्या गया पानी, तो यहाँ वैल्यू कितनी होगी जीरो। ये चीज़ आप समझ गए होंगे आई थिंक। तो यहाँ वैल्यू पचास, यहाँ वैल्यू तीस। बाकी एलिगेशन की तरह यहाँ ये वैल्यू इनका रेशियो टोटल नहीं होता, यहाँ ये जो वैल्यू होता है इसका मान ये होता है और जो मिलाया गया वो ये होता है। तो सीधा आप सौ वैल्यू करोगे पचास की, मान किसका थर्टी का, पाँच दूनी दस, तीस दूनी साठ एम एल इस प्रश्न का क्या आ जाएगा, सॉरी साठ एम एल क्या आ जाएगा इस प्रश्न का आंसर आ जाएगा, सिक्सटी एम एल इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। तो उसको भी हम लोग क्या करते हैं क्लीन, आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पे।
देखो प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट 24 में क्वेश्चन नंबर है और ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। इस तरीके का क्वेश्चन। अब देखो यहाँ भी क्या है, वैध मत ही है, यहाँ भी क्या है, वैध मत ही है। तो जितने भी प्रश्न थे आई थिंक सभी वैध मत के ही थे, इसमें कुल मत वाला प्रश्न नहीं था। एक्स का कितना परसेंट, नहीं दस, तो नौ बट्टे दस। इसमें से अवैध कितना हो गया, आप कहोगे पच्चीस सौ। और इसमें से जो पचपन एक को मिला तो पैंतालीस दूसरे को मिला, तो अंतर कितने का, दस का। अगर मैं कहूँ वैध मतों को एक को पचपन मिला दूसरे को पैंतालीस मिला तो डिफरेंस कितने का, दस परसेंट का। डिफरेंस कितने का, दस परसेंट का। ठीक, इक्वल वैल्यू कितने से जीता, दो हजार से। जीरो से जीरो उधर गया, कितना हो गया आपको हो गया बीस हजार। एक्स इंटू नौ बट्टे दस, ये हो गया बीस हजार प्लस ठीक पच्चीस सौ। मैं जोड़ देता हूँ, मैं कहूँगा बाईस टू फाइव डबल जीरो यानी बाईस हजार पाँच सौ। इसको नौ से काटना है, नौ एक नौ, नौ दूनी अठारह, नौ पंचे पैंतालीस, और इसका एक जीरो जाएगा तो x बराबर आंसर कितना आ जाएगा, पच्चीस हजार। एक्स बराबर आंसर कितना आ जाएगा इस प्रश्न का, पच्चीस हजार। तो इसको भी क्या करते हैं हम लोग, रब करते हैं। आते हैं हम लोग आज के लास्ट क्वेश्चन पर, जो है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। ये भी चुनाव वाला ही प्रश्न है। ठीक, आते हैं प्रश्न पे। एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, कुल मतों का एक्स परसेंट मत, तो मैं कहता हूँ एक्स मत थे, कुल मतों ने एक्स ने यानी नौ बट्टे दस ने डाला। डाले गए मत यानी जितने वोट पले उसमें से कितने मिले, एक को साठ मिला। अगर एक को साठ मिला तो दूसरे को कहोगे आप चालीस मिला, इनका डिफरेंस कितने करा आप कहोगे बीस का। यहाँ सीधा मान किसका ना कर लो, बीस बट्टे सौ का। जीत कितने से गया, तीन सौ साठ से, जीरो से जीरो खत्म, दो एक दो, दो एक दो, दो अट्ठे सोलह, एक जीरो यहाँ गई, नौ एक नौ, नौ दूनी अठारह, दो जीरो बढ़ा दिए, एक्स बराबर आंसर कितना आ जाएगा, दो हजार। यही इस प्रश्न का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो आज के आपके टोटल 25 क्वेश्चन आपको परसेंटेज के करवाए हैं। अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखी जाके तो पहले आप उन्हें देख लीजिए, उसके बाद यहाँ आप इन्हें कंटिन्यू करना है आपको। ठीक है, आई होप आपको समझ में आया। अब इस चैनल को क्या करो, शेयर करते रहो, और इसमें ना आपके पर डे के पर डे अब वीडियो अपलोड होंगी, भले भी थोड़े थोड़े टाइम की हो, लेकिन कोशिश करेंगे पर डे अलग अलग टॉपिक की वीडियो अपलोड करने की। अब से आपकी वीडियो बंद नहीं होगी, आज से वीडियो आपकी स्टार्टेड है, कोशिश करेंगे, लेकिन उसके लिए आपका सपोर्ट भी मुझे चाहिए। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करो, सपोर्ट करो और ज़्यादा से ज़्यादा इसके सब्सक्राइबर करवाओ। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।